सबसे पहले हम फाइल पर क्लिक करेंगे और प्रिंट पर क्लिक करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मेरा प्रिंट का प्रीव्यू कुछ इस प्रकार से देखिए यहाँ पर पोस्टर का दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ पर मेरा पोस्टर बनकर तैयार हो चुका है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप MS Word के अंदर पोस्टर कैसे बना सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने MS Word के अंदर कुछ इस प्रकार से पोस्टर को डिजाइन किया है। अगर आप भी MS Word के अंदर कुछ इसी प्रकार से पोस्टर को बनाना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप में आपको पोस्टर बनाने का तरीका को समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने कंप्यूटर में MS Word को आप ओपन कर लीजिए। चलिए मैं MS Word को ओपन कर लेता हूँ। MS Word को ओपन करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको पेज को सेटअप कर लेना है पोस्टर के रिकॉर्डिंग, जिस साइज में आप पोस्टर बनाना चाहते हैं। तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर लेआउट टैब पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर साइज पर क्लिक करना है और नीचे में जाना है, मोर पेपर साइज पर क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पर पेज सेटअप का विंडो ऑप्शन ओपन हो चुका है। इसमें आपको दिखाई देगा विड्थ का ऑप्शन और दिखाई देगा आपको हाइट का ऑप्शन। जितना भी आप पेज का विड्थ रखना चाहते हैं और हाइट रखना चाहते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना होता है। तो चलिए हम विड्थ को रखेंगे यहाँ पर 24 और हाइट को हम रखेंगे 12 सेंटीमीटर। तो कुछ इस प्रकार से मैंने साइज को यहाँ पर लिखा है, आपको भी अपने हिसाब से लिखना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जो भी मैंने साइज दिया था वहाँ पर उस हिसाब से देखिए यहाँ पर पेज का देखिए यहाँ पर सेटअप हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर मार्जिन पर क्लिक करना है और नीचे जाकर यहाँ पर कस्टम मार्जिन पर क्लिक कर देना है। और देखिए यहाँ पर टॉप का ऑप्शन मिलेगा, लेफ्ट का मिलेगा, बॉटम का मिलेगा और राइट का मिलेगा। तो सभी में आपको यहाँ पर जीरो टाइप करना है और इसमें भी जीरो टाइप करना है, यानी कि जीरो जीरो इसमें आपको फिल करना है और यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करना है। तो देखिए आपका पेज का सेटअप यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब आप यहाँ पर पोस्टर को बना सकते हैं। तो चलिए मैं होम टैब पर क्लिक कर लेता हूँ। मैंने होम टैब पर यहाँ पर क्लिक कर लिया है। अब दोस्तों आपको अपना पोस्टर को बनाना शुरू कर देना है। तो देखिए सबसे पहले आपको पोस्टर में अपना जो मेन हेडिंग रखना चाहते हैं, जैसे कि हम यह पोस्टर बनाएंगे कोचिंग का, तो सबसे पहले हम यहाँ पर कोचिंग का नाम लिखेंगे। तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। इसमें आपको मिलेगा ऑप्शन वर्ड आर्ट पर, इस पर आपको क्लिक करना है और कोई सा एक फॉर्मेट को सिलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पर बॉक्स ओपन हो जाएगा। होम टैब पर हम क्लिक करेंगे और जिस फॉन्ट में आप टाइप करना चाहते हैं, अगर आप हिंदी फॉन्ट में टाइप करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपको इंग्लिश फॉन्ट में टाइप करना है करना है तो आप यहाँ पर इंग्लिश फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पर बहुत सारा देखिए यहाँ पर फॉन्ट बॉक्स में फॉन्ट आपको दिखाई दे रहा है। तो चलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हिंदी फॉन्ट में हम अपना कोचिंग का नाम यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपना कोचिंग का नाम टाइप किया है सफलता कोचिंग सेंटर। जो भी आप हेडिंग में बनाना चाहते हैं आप इस प्रकार से हेडिंग को टाइप कर लीजिए। और टाइप करने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसको 20 के सेटअप में सेटअप करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो साइज रहेगा उसको हम यहाँ से बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ पर जितना आप चाहते हो उतना आप साइज को बढ़ाइए। और यहाँ पर हम इसको इस प्रकार से यहाँ पर देखिए मैंने सेटअप किया है। और सेटअप करने के बाद आपको फॉर्मेट पर क्लिक करना है और देखिए आपको मिलेगा एंगल का ऑप्शन। जैसा कि मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, देखिए आपको दिखाई देगा एंगल, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसमें आपको ध्यान देना है कि इसमें मिलेगा ऑप्शन सेंटर एंगल करने का ऑप्शन। इस पर आप जब आप क्लिक कर दीजिएगा तो जो आपका टेक्स्ट रहेगा पेज के बीचों बीच में सेटअप हो जाएगा। और देखिए आपको यहाँ पर टेक्स्ट में फॉर्मेटिंग कर लेना है। इसका देखिए फॉर्मेट टाइप यहाँ पर ओपन है। तो सबसे पहले हम जाएंगे टेक्स्ट आउटलाइन में, इसको हम नो करेंगे। अगर जो आप रखना चाहते हैं तो रखिएगा। और टेक्स्ट फिल में जाएंगे, अगर आप चाहते हैं कोई कलर फिल करना टेक्स्ट में तो देखिए आपको यहाँ पर बहुत सारा कलर मिल रहा है, तो आप यहाँ से कलर को फिल कर सकते हैं। अगर दोस्तों यहाँ से आपको कलर नहीं पसंद आ रहा है तो आपको यहाँ पर मोर फिल पर क्लिक कर देना है। और देखिए यहाँ पर आपको कलर का ढेर सारा ऑप्शन दिखाई देगा, इसमें जो आपको पसंद आएगा उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, ओके करना है। तो देखिए यहाँ पर कलर अप्लाई हो चुका है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको यहाँ पर काम को करना होता है। अब देखिए यहाँ पर दिखाई देगा आपको टेक्स्ट इफेक्ट का, इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो अलग अलग प्रकार का देखिए यहाँ पर टेक्स्ट इफेक्ट भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जो ऑप्शन का आप यूज़ करना चाहते हैं आप यहाँ से बिल्कुल ध्यान से कीजिएगा, जो भी आपको पसंद आता है आप इजीली तरीका से यहाँ से कर सकते हैं, जो भी आप चाहते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं एक स्टाइल को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने सिलेक्ट कर लिया है, जो कि काफ़ी बेहतर यहाँ पर लग रहा है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको सबसे पहले हेडिंग को यहाँ पर ऊपर में टाइप कर देना है। तो देखिए इस प्रकार से मैंने हेडिंग को टाइप कर लिया है। अगर दोस्तों आप देखिए यहाँ पर जो रेड लाइन का यहाँ पर दिक्कत आ रहा है, ये दोस्तों आपको ध्यान नहीं देना है, ये आपका हट जाएगा, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। जब आप प्रिंट निकालेंगे तो ये रेड लाइन का ऑप्शन वहाँ पर दिखाई नहीं देगा। आप एक बार पूरा पोस्टर डिजाइन कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने कोचिंग का नाम को टाइप कर दिया दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे इंसर्ट टैब पर जाएंगे, शेप्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं रेक्टेंगल शेप्स को मैं सिलेक्ट करूँगा और नीचे में दोस्तों इस प्रकार से हम यहाँ पर एक शेप्स को इस प्रकार से हम ड्रॉ करेंगे। देखिए इस प्रकार से मैंने किया है। और इसका जो फॉर्मेट टैब में जाएंगे, इसका जो आउटलाइन को हम नो करेंगे और कलर फिल में दोस्तों हम यहाँ से वही ग्रीन को मैं अप्लाई कर दूंगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप कीजिए काम को। इस प्रकार से करने के बाद इसका साइज आप छोटा या फिर बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं। इस प्रकार से दोस्तों करने के बाद यहाँ पर जो लिखाएगा यहाँ पर कोचिंग का एड्रेस मैं टाइप करूँगा, इसलिए दोस्तों यहाँ पर मैंने एक शेप्स को ड्रॉ किया है।
अब दोस्तों अब देखिए आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर फ़ोटो का भी यूज़ करना है, जिससे क्या होगा कि आपका पोस्टर यहाँ पर अट्रैक्टिव और अच्छा लगेगा। तो उसके लिए दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है, पिक्चर पर क्लिक करना है और दोस्तों आपको इंटरनेट पर बहुत सारा देखिए आपको फ़ोटो मिल जाएगा। तो जो भी फ़ोटो को आप यूज़ करना चाहते हैं पोस्टर में दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों इस प्रकार से देखिए मैंने एक स्टूडेंट का फ़ोटो डाउनलोड किया था, तो इसको हम इंसर्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर मेरा फ़ोटो आ चुका है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको इंटरनेट पर फ़ोटो मिल जाएगा, आप जाकर वहाँ पर ढूंढिएगा तो मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ब्रेव टेक्स्ट में जाना है, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लेना है और इसका साइज को हम छोटा करेंगे इस प्रकार से। इसको हम छोटा कर लिए हैं और इसको हम यहाँ पर रखेंगे, जैसा कि आप देख लीजिए इस प्रकार से हम यहाँ पर सेटअप करेंगे और थोड़ा सा इसको हम छोटा ही कर लेते हैं। उसको बाद दोस्तों क्या करेंगे, देखिए जो यहाँ पर बाहर हो रहा है तो इसको हम क्या करेंगे, फॉर्मेट टैब में जाएंगे और शेप्स के दोस्तों यह बाहर आ रहा है तो इसको हम अंदर कर देंगे। तो उसके लिए हम जाएंगे यहाँ पर सेंड टू बैकवर्ड में जाएंगे, यहाँ पर आप, आपको करना सेंड टू बैकवर्ड, देखिए पीछे हो जाएगा और इसका साइज इस प्रकार से हम यहाँ पर बड़ा कर लेंगे, जो कि काफ़ी बेहतर और आपको अच्छा दिखाई देने लगेगा। तो आप भी दोस्तों इस प्रकार से फ़ोटो डाउनलोड डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको बहुत सारा फ़ोटो मिल जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आपको डाउनलोड कर लेना है। अब दोस्तों देखिए आपको क्या करना है, इतना काम मैंने कर लिया है। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर और यहाँ पर टेक्स्ट में लिखूंगा जिससे कि यह पोस्टर यहाँ पर अच्छा लगेगा दिखने में। तो उसके लिए हम इंसर्ट टैब पर क्लिक करेंगे, बॉर्डर पर क्लिक करेंगे और कोई टेक्स्ट का फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप जो भी पोस्टर में ऐड करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर ऐड इजीली तरीका से कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों मैं होम टैब पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो यह कोचिंग के ऑनर हैं, सर हैं, उनका दोस्तों मैं नाम लिखूँगा और कॉन्टैक्ट नंबर मैं सबसे पहले मैं टाइप करूँगा। तो चलिए मैं टाइप कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से मैंने टाइप कर लिया। टाइप करने के बाद आपको भी कुछ इसी प्रकार से जो भी आप ऐड करना चाहते हैं आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसका साइज़ हम छोटा करेंगे ताकि इसको हम सेटअप कर सके। साइज़ को मैंने छोटा किया है और इसका जो फॉन्ट का जो स्टाइल रहेगा दोस्तों उसको हम चेंज करेंगे ताकि यह पोस्टर में अच्छा लगे। और फॉर्मेट पर जाएंगे, इसका आउटलाइन को मैं नो कर दूंगा और उसके बाद कलर इसका हम कुछ और भी रख सकते हैं, जो भी आपको पसंद आता है आप यहाँ से कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं रेड को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद हम यहाँ पर इसको सेटअप करेंगे और थोड़ा सा इसका जो साइज़ है फॉन्ट पर होम पर क्लिक करके इसका साइज़ में और छोटा कर लेता हूँ। और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए मैंने सेटअप किया है। तो कुछ इसी प्रकार से आप काम को करते हुए चलिएगा। अब दोबारा से हम इंसर्ट टैब पर क्लिक करेंगे, शेप्स पर क्लिक करेंगे और इस पर दोस्तों हम ये वाला शेप्स को मैं सिलेक्ट करूँगा, राउंड रेक्टेंगल शेप्स को सिलेक्ट किया है और कुछ इस प्रकार से एक शेप्स को हम ड्रॉ बनाएंगे, जैसा कि देख लीजिए। और ये जो येलो वाला पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है इसको हम पकड़ेंगे और इसको हम इस प्रकार से मूव कर देंगे। देखिए यहाँ पर घूम जाएगा और इसको हम यहाँ पर सेटअप करेंगे और कुछ इस प्रकार से इसको हम यहाँ पर एडजस्टमेंट कर देंगे ताकि ये यहाँ पर सेटअप अच्छी प्रकार से हो जाए। और इसका जो आउटलाइन रहेगा फॉर्मेट में देखिए जाकर हम नो करेंगे और इसका कलर दोस्तों आप चाहें तो कुछ और रख सकते हैं या फिर आप चाहें तो ग्रीन ही रख सकते हैं। चलिए मैं ग्रीन ही रख देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप काम को कर सकते हैं।
अब हम क्या करेंगे, इसी को क्या करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर देंगे इसी फॉर्मेट को और यहाँ पर लाएंगे और इसका कलर दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ से होम टैब पर जाकर इसको हम वाइट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर उजला हो चुका है। अब दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस बॉक्स के अंदर हम कुछ और टाइप कर लेते हैं कोचिंग के बारे में। तो कुछ इस प्रकार से इसको हम सेलेक्ट किया है और यहाँ पर दोस्तों हम टाइप कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने टाइप किया है क्लास वन टू एट यानी कि ऑल सब्जेक्ट एनसीईआरटी। तो कुछ इसी प्रकार से आप जो भी ऐड करना चाहते हैं पोस्टर के अंदर आप ऐड कर सकते हैं और इसका साइज हम बढ़ा देंगे ताकि यह शेप्स के अंदर यहाँ पर सेटअप अच्छी प्रकार से हो जाए। देखिए इसका साइज मैं बढ़ाया हूँ और इसको हम पकड़ेंगे और इसको हम इस प्रकार से सेटअप करेंगे ताकि यह देखने में थोड़ा सा यहाँ पर बेहतर लगे। अगर दोस्तों आप चाहें तो इसका फॉन्ट का जो कलर रहेगा या फिर स्टाइल रहेगा आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आप जितना आप चाहते हैं आपके हिसाब से एडिट करना, उस हिसाब से आप काम को यहाँ से कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद आता है। चलिए मैं इसी फॉन्ट को मैं रखता हूँ क्योंकि ये अच्छा लग रहा है। अगर दोस्तों आप चाहें तो अपना शेप्स का कलर यहाँ से आप दोबारा से देख जा, जाकर चेंज कर कर देख सकते हैं कि कौन सा कलर यहाँ पर ज़्यादा बेहतर यहाँ पर लग रहा है। अभी भी दोस्तों आपको चेंज करते हुए चलना है, जो आपको बेहतर लगेगा उसको आपको अप्लाई कर देना है। चलिए मैं ग्रीन रखता हूँ। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर ग्रीन को अप्लाई कर दिया है दोस्तों। तो कुछ इस प्रकार से देखिए यहाँ पर हो चुका है। अब दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पर हम एक पिक्चर को मैं और लाऊंगा। तो उसके लिए मैं इंसर्ट टैब पर क्लिक करूँगा और पिक्चर पर मैं क्लिक करूँगा और मेरा जो पिक्चर है दोस्तों इस प्रकार से देखिए इसको मैं इंसर्ट करूँगा। और इसके बाद दोस्तों हम इसको ब्रेव टेक्स्ट में जाएंगे, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लेंगे। और देखिए दोस्तों यहाँ पर 2024 से 25 एडमिशन ओपन, तो ये भी दोस्तों आपको इंटरनेट पर मिल जाएगा। आपको वहाँ पर टाइप करना होगा एडमिशन ओपन टेम्पलेट, तो आपको देखिए वहाँ पर बहुत सारा दिखाई देगा। तो इस प्रकार से आप इसका यूज आप कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको यही वाला फ़ोटो और इस वाली इमेज का यूज़ करना है तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको टेलीग्राम चैनल पर जाना होगा। हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर दोस्तों आपको फ़ोटो और ये वाला इमेज आपको मिल जाएगा और ये जो मैंने पोस्टर यहाँ पर बना रहा हूँ इसका दोस्तों फाइल भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो आप जाकर दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम यहाँ पर सेटअप कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने सेटअप कर लिया है और इसी फॉर्मेट को हम क्या करेंगे, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लेंगे और डुप्लीकेट करने के बाद यहाँ पर लाएंगे, इसका कलर भी हम वाइट कर लेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे, एड्रेस को टाइप करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रॉपर तरीका से एड्रेस यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने एड्रेस को टाइप किया है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको टाइप कर लेना है, साइज को बढ़ाना है और इसका दोस्तों साइज आपको यहाँ पर बढ़ाना है ताकि ये इस प्रकार से ये शेप्स के अंदर देखिए यहाँ पर सेटअप हो जाए। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने सेटअप कर लिया। तो कुछ इसी प्रकार से आपको काम को करते हुए चलना है।
इसमें दोस्तों आपको अपना दिमाग भी लगाना कि हम किस प्रकार से टेक्स्ट को लिखेंगे, फॉर्मेट को कलर रखेंगे ताकि आपका पोस्टर अच्छा लगे। मैं आपको यहाँ पर तरीका सिर्फ बता रहा हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप पोस्टर को बहुत ही ईजी और आसान तरीका से बना सकते हैं। आप देखिए यहाँ पर जो बीच में यहाँ पर खाली जगह आपको बच रहा है, यहाँ पर दोस्तों आप चाहें तो कुछ और भी ऐड कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं क्या ऐड करूँगा, जो यह मेरे कोचिंग में फैसिलिटी रहेगा, यानी कि क्या हम कोचिंग में फैसिलिटी देंगे उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने फैसिलिटी टाइप किया है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसका जो फॉर्मेट रहेगा इसका साइज मैं इस प्रकार से पहले तो बढ़ा दूंगा और इसका जो कलर रहेगा इसको हम चलिए ग्रीन ही कर देता हूँ, या फिर कुछ और भी रख सकते हैं, जो भी आपको पसंद आता है आप कर सकते हैं यहाँ से काम को। चलिए मैं ब्लू कर देता हूँ और फॉन्ट में जाएंगे दोस्तों। फॉन्ट बॉक्स में जाने के बाद आप यहाँ पर कोई और अच्छा सा फॉन्ट आप इसमें चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपको बेहतर और अच्छा लगता हो। तो चलिए यहाँ से मैं कोई एक, एक अच्छा सा यहाँ पर फॉन्ट को मैं अप्लाई कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने फॉन्ट को अप्लाई कर लिया है। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, इसको हम पकड़ेंगे और यहाँ पर सेटअप करेंगे। और इसका कलर दोस्तों अच्छा नहीं लग रहा तो हम दोबारा से क्या करेंगे, इसको हम चेंज कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा बेहतर भी लगे। देखिए मैं ब्लैक कर देता हूँ तो ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। इस प्रकार से दोस्तों आप करते हुए चलेगा, जो आपको अच्छा लगेगा वही काम आप कीजिएगा। अगर आप चाहें तो इसका जो फॉन्ट का साइज रहेगा उसको चलिए थोड़ा सा मैं और बढ़ा देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आप काम को कीजिएगा। और इसी को हम क्या करेंगे, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर लेंगे। देखिए फॉर्मेट डुप्लीकेट हो चुका है। और जो भी हम फैसिलिटी देंगे दोस्तों उसको हम यहाँ पर टाइप इजी तरीका से कर देंगे। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, चलिए यहाँ पर मैं अपना जो भी फैसिलिटी मैं दे, दे रहा हूँ उसको दोस्तों मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने फैसिलिटी को टाइप कर दिया। उसके बाद इसको हम एडजस्टमेंट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे और इसका जो पैराग्राफ रहेगा यहाँ पर मैं लेफ्ट में कर दूंगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं इसको हम सेटअप करेंगे। देखिए इस प्रकार से यहाँ पर मैंने सेटअप किया है। और इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं ताकि थोड़ा सा बेहतर लगे दिखने में। तो इसको हम यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं और इसको दोस्तों इस प्रकार से हम यहाँ पर एडजस्टमेंट दे, देखिए यहाँ पर मैंने किया है। तो कुछ इस प्रकार से आप काम को कर सकते हैं। उसके बाद इसका कलर हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे ताकि थोड़ा सा बेहतर लगे। तो कुछ इस प्रकार से आप जो चाहते हैं वो दोस्तों आप यहाँ से कलर को रख सकते हैं। चलिए यहाँ से मैं कोई कलर में अप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों कुछ इसी प्रकार से आप MS Word के अंदर बहुत ही इजी और आसान तरीका से क्या कर सकते हैं, बैनर को बना सकते हैं, यानी कि पोस्टर आप डिजाइन कर सकते हैं। आप कोचिंग के लिए बनाना चाहते हैं या फिर किसी दुकान के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं। उसमें दोस्तों आप अपने हिसाब से इमेज को डाउनलोड कीजिए और इमेज लगाइए, आपका पोस्टर भी अच्छा दिखने में लगेगा और आपको दोस्तों अपना टेक्स्ट का फॉर्मेट अच्छे प्रकार से रखना है। तो कुछ इसी प्रकार से आप MS Word के अंदर बहुत ही ईजी और आसान तरीका से पेज को सेटअप कर कर पोस्टर आप बना सकते हैं।
अब चलिए हम इसका प्रिंट का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम फाइल पर क्लिक करेंगे और प्रिंट पर क्लिक करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मेरा प्रिंट का प्रीव्यू कुछ इस प्रकार से देखिए यहाँ पर Poster का दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ पर मेरा Poster बनकर तैयार हो चुका है। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं इसका प्रिंट निकालना तो आप प्रिंट पर क्लिक कर कर आप प्रिंट निकाल सकते हैं, या फिर चाहें तो इसको पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर सेव भी कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है और यहाँ पर जाना है, अपना लोकेशन पर जाइए जहाँ सेव करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए सेव एज टाइप में यहाँ पर पीडीएफ को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद जो भी आप नाम देना चाहते हैं फाइल नेम में दे दीजिए और जहाँ सेव करना चाहते हैं लोकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर मैं सेव करूँगा तो देखिए पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर देखिए यह मेरा Poster सेव हो जाएगा। तो कुछ इसी प्रकार से आप MS Word के अंदर बहुत ही ईजी और आसान तरीका से Poster को आप बना सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।